हेलो फ्रेंड, फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना ही यूट्यूब चैनल मेजर Target पर। तो फ्रेंड आज हम लोग लेके आ चुके हैं क्लास टेन के साइंस का प्रथम मॉडल पेपर को यहाँ पे हम लोग पढ़ने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ये कक्षा दसवीं का प्रथम मॉडल पेपर है जो आपके मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप भी यहाँ पे परीक्षा में निश्चित सफलता पाना चाहते हैं तो ये क्लास आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है, क्योंकि आज की इस क्लास में हम लोग टोटली अड़तालीस क्वेश्चंस को लेके आ चुके हैं, जिनमें से यहाँ पे अड़तालीस में से अड़तालीस यहाँ पे बिल्कुल सही हम यहाँ पे आपको बताएंगे एक एक क्वेश्चंस का आंसर। और दोस्तों ये आपका जो है ना काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये सभी प्रश्न एनसीईआरटी के न्यू पैटर्न पर आधारित है, इसलिए आप क्लास को बिल्कुल आप शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर कीजिएगा, यानी कि वीडियो को आपको पूरा ज़रूर देखना है, ठीक है। तो फ्रेंड फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. इस नंबर को आपको सेव करना और बोलना है कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, ठीक है। तो ये क्लास काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्लास को बिल्कुल आप शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न जो है ना बोर्ड एग्जाम में बराबर पूछे जाते हैं, तो इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अमीटर से निम्नलिखित में से किसे मापा जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया धारा को, या फिर आवेश को, या फिर विभव को, या फिर विद्युत शक्ति को। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो अमीटर होते हैं ना, इसका उपयोग किस लिए किया जाता है, इलेक्ट्रिक करंट यानी कि विद्युत धारा मापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि धारा का ऐसे ही मात्रक क्या होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों एम्पियर होते हैं। और दोस्तों एम्पियर को हम लोग कैपिटल ए के द्वारा दिखाते हैं, ठीक है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा दूसरा नंबर प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि वह उपकरण जो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है वह है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया जनरेटर, या फिर विद्युत मोटर, या फिर ए और बी दोनों, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो फ्रेंड वह डिवाइस जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में चेंजिंग करता है, बदलता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, जनरेटर कहते हैं, या फिर विद्युत मोटर कहते हैं, तो विद्युत मोटर कहते हैं। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, इसको भी जो है ना आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना कि स्विच लगाए जाते हैं। तो फ्रेंड जो स्विच होते हैं ना ये कौन से तार में लगाए जाते हैं, तो ये गर्म तार में लगाए जाते हैं, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि गर्म तार का रंग क्या होता है, तो लाल होता है, इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। देखिएगा चौथा नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि अम्ल का पीएच मान होता है, यानी कि जो अम्ल होता है ना दोस्तों उसका पीएच मान कितना होता है, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों सात से कम होता है। कितना होता है? सात से कम होता है। और दो, और दोस्तों क्षार का जो पीएच मान होता है ना कितना होता है? सात से अधिक होता है। और दोस्तों जो उदासीन विलयन होता है ना तो उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है? सात होता है। साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पांचवा नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि क्रायोलाइट किस धातु का अयस्क है, ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया तांबा का या फिर लोहा का या फिर एल्यूमिनियम का या फिर मैग्नीशियम का, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो क्रायोलाइट अयस्क होता है ना किस धातु का अयस्क होता है, तो एल्यूमिनियम धातु का अयस्क होता है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। तो फ्रेंड आज के इस मॉडल पेपर में जो है ना हम काफ़ी महत्वपूर्ण अड़तालीस मोस्ट इंपॉर्टेंट है Objective क्वेश्चंस को यहाँ पे हम आपके सामने आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस काफ़ी महत्वपूर्ण है दो हज़ार चौबीस के लिए। जो भी विद्यार्थी दो हज़ार चौबीस में फाइनल मैट्रिक एग्जाम दे रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है। तो फ्रेंड यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छठा नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, यानी कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किसमें होती है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है कवकों में या फिर जंतुओं में या फिर हरे पौधों में, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है परजीवियों में, ठीक है। तो फ्रेंड ये प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है ना किसमें होती है दोस्तों? हरे पौधों में होती है। किसमें होती है? हरे पौधों में। और दोस्तों ये प्रश्न जो है ना बहुत ही महत्वपूर्ण है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है, बोर्ड एग्जाम के लिए। इस मॉडल पेपर में सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे, ठीक है, इसलिए आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि जो पेड़ पौधे होते हैं ना उसका पत्ती हरा किसके कारण से दिखाई देता है, तो क्लोरोफिल के कारण से हरा होता है, ठीक है। पेड़ पत्ती, पेड़ पौधे का जो पत्ती होता है हरा किसके कारण से होता है? क्लोरोफिल के कारण से होता है। और दोस्तों जो पेड़ पौधे होते हैं ना वो गैसों का आदान प्रदान किसके द्वारा करता है, तो स्टोमाटा के द्वारा होता है, करता है, ठीक है। पौधे में बहुत छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिसकी मदद से वो गैसों का आदान प्रदान करता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सातवां नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि किसे रासायनिक दूत कहा जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया उद्दीपक को या फिर पाचक रस को या फिर हार्मोन को या फिर आवेग को, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बता देते हैं रासायनिक दूत किसे कहा जाता है, तो हार्मोन को जो है ना दोस्तों रासायनिक दूत कहा जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि चिपको आंदोलन जो है ना किससे संबंधित है, तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया वन संरक्षण से या फिर मृदा संरक्षण से या फिर जल संरक्षण से या फिर वृक्षारोपण से। तो फटाफट से आप कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा। तो फटाफट से बताइए दोस्तों ये जो चिपको आंदोलन जो है ना दोस्तों किससे संबंधित है? तो ये वन संरक्षण से संबंधित है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ पर चलते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना कि श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग यानी कि वर्ण किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है। काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए, जब श्वेत प्रकाश को हम लोग प्रिज्म से उसका <coughs> अपवर्तन कराते हैं तो पर्दे पर सात रंग की पट्टी प्राप्त होती है, जिनमें से जो सबसे कम झुकने वाला जो कलर होता है दोस्तों वह बैंगनी कलर होता है, क्योंकि बैंगनी कलर सबसे ऊपर, सॉरी लाल कलर का झुकाव क्या होता है दोस्तों यहाँ पे सबसे कम होता है। और दोस्तों ये जो बैंगनी कलर होता है ना इसका झुकाव क्या होता है सबसे ज़्यादा होते है, सबसे अधिक होता है। तो यहाँ पे जब भी हम श्वेत प्रकाश को प्रिज्म से गुजारेंगे और पर्दे पर जो सात रंग की पट्टी प्राप्त होती है उसी को हम लोग स्पेक्ट्रम कहते हैं। और उसमें जो कलर होता है दोस्तों लाल रंग, लाल रंग का झुकाव क्या होता है दोस्तों सबसे <clears throat> कम होते हैं। और दोस्तों ये बैंगनी रंग का झुकाव क्या होते हैं सबसे अधिक होते हैं। तो यहाँ पे सबसे कम बोला गया है, यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है, तो ये लाल रंग का तरंग दैर्ध्य क्या होते हैं दोस्तों सबसे ज़्यादा होते हैं। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न यही पूछे आते हैं कि खतरे के सिग्नल में किस रंग का उपयोग किया जाता है, तो लाल रंग का उपयोग किया जाता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है बोर्ड एग्जाम के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि निकट दृष्टि को किस लेंस के उपयोग के द्वारा संशोधित किया जा सकता है। काफ़ी महत्वपूर्ण है, यानी कि जो भी व्यक्ति निकट दृष्टि दोष से पीड़ित होता है तो उस व्यक्ति को अवतल लेंस से बने चश्मे का उपयोग किया जाता है। निकट दृष्टि दोष में क्या होता है दोस्तों, व्यक्ति को निकट की वस्तुओं को साफ साफ दिखता है परंतु दूर की वस्तुओं को साफ साफ नहीं दिखता है। और दोस्तों जो भी व्यक्ति दूर दृष्टि दोष से पीड़ित होता है तो उस व्यक्ति को उत्तल लेंस से बने चश्मे का उपयोग किया जाता है। और दोस्तों यहाँ पे जो भी विद्यार्थी क्लास को अभी तक लाइक नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब करते हुए चलिएगा। और जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. इस नंबर को सिंपली आपको सेव करना है और बोलना है कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। और दोस्तों ये मॉडल पेपर बहुत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर है, क्योंकि मॉडल पेपर में बहुत सारे ऐसे प्रश्न होते हैं जो कि आपके फाइनल एग्जाम 2024 के बोर्ड एग्जाम में 100% देखने को मिलेगा। इसलिए क्लास रामबाण है, क्लास को बिल्कुल आप शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे आप एक एक क्वेश्चन का आंसर फटाफट से आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताते हुए चलेगा, इससे हमको ये पता चलेगा कि आपका तैयारी काफ़ी मस्त तरीके से चल रही है।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। देखिए यहाँ पे ग्यारह नंबर प्रश्न क्या कराएगी, यहाँ पे आपको बताना है कि हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है, यानी कि जो हम घर में इलेक्ट्रिक करंट का जो सप्लाई होता है दोस्तों वो कितने वोल्ट पर होता है, कौन सा करंट होता है, वही आपको बताना है, ठीक है। तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों, हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है ना दोस्तों, वो तो वो क्या होती है दोस्तों, 220 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा होती है, यानी कि एसी करंट होती है, जिसको हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, अल्टरनेटिव करंट कहेंगे, ठीक है। इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वो कितने वोल्ट का करंट होता है, तो एक 220 वोल्ट का करंट होता है। वो कौन सा करंट होता है, प्रत्यावर्ती धारा होती है, यानी कि एसी करंट होती है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होती है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए दोस्तों, जो फोकस दूरी होती है यानी कि जो एफ होती है ना, वो वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, यानी कि आर बटा टू की आधी होती है। कहने का अर्थ है जो फोकस दूरी होती है वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों जो वक्रता त्रिज्या होती है यानी जो आर होती है ना दोस्तों, वो फोकस दूरी की क्या होती है, दो गुनी होती है, साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का झुकाव अधिक होता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का झुकाव जो है ना दोस्तों सबसे ज़्यादा होता है, तो आपको पता होना चाहिए बैंगनी रंग का झुकाव क्या होता है दोस्तों, सबसे ज़्यादा होता है, यानी कि इसका विचलन सबसे अधिक होता है, सबसे ज़्यादा होता है। और दोस्तों ये बैंगनी रंग का तरंगदैर्ध्य क्या होता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए सबसे कम होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण यहाँ पे प्रश्न जो है आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया कांच की सिल्ली या फिर अवतल दर्पण का या फिर उत्तल लेंस का या फिर प्रिज्म का, ठीक है। तो फिर हम तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा एक से स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए जो ना दोस्तों प्रिज्म का उपयोग किया जाता है। और दोस्तों ये प्रिज्म जो होते हैं ना दोस्तों ये पारदर्शी शीशा होता है। और दोस्तों प्रिज्म में कितने सतह होते हैं, तो प्रिज्म जो होते हैं ना पांच सतहों से घिरा होता है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि एक वोल्ट कहलाता है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए एक वोल्ट जो कहलाते हैं ना दोस्तों ये जूल प्रति कूलाम के अनुपात को हम लोग क्या कहेंगे दोस्तों, एक वोल्ट कहेंगे, यानी कि एक जूल प्रति कूलाम के अनुपात को ही हम लोग एक वोल्ट कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा सोलह नंबर प्रश्न क्या कराएगी, यहाँ पे आपको बताना है कि अमीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा श्रेणी क्रम में या फिर पार्श्वबद्ध में या फिर ए और बी दोनों में या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो फ्रेंड जो ए मीटर होते हैं ना इलेक्ट्रिक सर्किट में इसे हम लोग कैसे जोड़ेंगे, तो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि नाभिकीय ऊर्जा का स्रोत निम्न में से कौन सा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया यूरेनियम या फिर सोडियम या फिर कार्बन या फिर इनमें से सभी, ठीक है। तो फ्रेंड ये नाभिकीय ऊर्जा का जो स्रोत है ना दोस्तों, ए, क्या चीज़ होती है, यूरेनियम होते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये जो सोडियम होते हैं ना इसे हम लोग किरोसिन तेल में डुबो कर रखते हैं क्योंकि ये अत्यंत ज्वलनशील होते हैं। और दोस्तों ये कार्बन जो होते हैं ना ये क्या होते हैं दोस्तों, अधातु होते हैं, साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए, बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि जिप्सम, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है। तो फ्रेंड ये जिप्सम का जो रासायनिक सूत्र होता है ना क्या होता है, C S O four two S two होता है। क्या होता है, C S O four two S two होता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा अगला प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिएगा ध्यानपूर्वक क्या कराए कि क्लोरीन की परमाणु संख्या है, यानी कि क्लोरीन का एटॉमिक नंबर कितना होता है वही आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रेंड क्लोरीन का जो एटॉमिक नंबर होता है ना दोस्तों कितना होता है, सत्रह होता है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि विद्युत जनित्र का सिद्धांत आधारित है। विद्युत जनित्र का सिद्धांत किस पे आधारित होता है वही आपको बताना है। तो ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित होता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों ये क्लास रामबाण है आपके लिए। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से व्हाट्सअप नंबर ले लीजिए मेरा और व्हाट्सअप ग्रुप में अवश्य जुड़ जाइए दोस्तों, क्योंकि व्हाट्सअप ग्रुप में डेली यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट चलती है, पीडीएफ फ्री में मिलता है, यहाँ पे सारा कुछ आपको फ्री में मिलेगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ पर चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन इक्कीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे प्रश्न ये कराए कि नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कौन है वही आपको बताना है, यानी कि जिसका भंडारण सीमित नहीं है, यानी कि कहने का अर्थ है कि नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत वो होता है दोस्तों जो कभी समाप्त नहीं होगी, जैसे कि सौर ऊर्जा, ये सोलर एनर्जी होते हैं ना दोस्तों, ये नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत होते हैं क्योंकि ये कभी भी समाप्त नहीं होगी, ठीक है। लेकिन जो नाभिकीय ऊर्जा होती है, कोयले से प्राप्त ऊर्जा होती है, प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा होती है, ये सभी अनवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत के उदाहरण है क्योंकि इसका भंडारण फिक्स्ड है, आने वाले समय में खत्म हो जाएगी। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए <clears throat> क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि जल के विद्युत अपघटन में कैथोड पर कौन सा गैस मुक्त होती है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा जल के विद्युत अपघटन में कैथोड पर कौन सा गैस मुक्त होती है वही आपको बताना है। तो कैथोड पर जो है ना दोस्तों हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है, ठीक है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि जल के विद्युत अपघटन मतलब जल के विद्युत अपघटन में एनोड पर कौन सा गैस मुक्त होती है, तो ऑक्सीजन गैस मुक्त होती है एनोड पर, ठीक है। कैथोड पर कौन सा गैस मुक्त होती है, हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तेईस नंबर प्रश्न यहाँ पे आपको बताना है कि बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है, यानी कि जो बेकिंग सोडा होते हैं दोस्तों इसका केमिकल फॉर्मूला यहाँ पे आपको बताना है। तो बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होते हैं, N A H C O three होते हैं, यानी कि इसे हम लोग खाने वाला सोडा भी कहते हैं, ठीक है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होते हैं, ठीक है। इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा पदार्थ नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो अम्ल होते हैं ना दोस्तों ये क्या करते हैं कि नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं, और दोस्तों जो क्षार होते हैं ये लाल लिटमस पत्र को नीला कर देते हैं, साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान कितना होता है। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का जो पीएच मान होता है ना दोस्तों कितना होता है, दस दशमलव पाँच होता है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में कौन सा अधातु चमकीला है, ठीक है। कौन ऐसा अधातु है जो अधातु होते हुए भी चमकीला होते हैं। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए आयोडीन। आयोडीन एक प्रकार का अधातु होते हैं फिर भी ये चमकीले होते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा धातु अत्यधिक अभिक्रियाशील है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको पता होना चाहिए दोस्तों सोडियम जो होते हैं ना ये अत्य अत्यधिक अभिक्रियाशील होते हैं, यानी कि ये हवा के संपर्क में जैसे ही आएगा ना दोस्तों इसमें आग पकड़ लेगी, क्योंकि अत्यंत ही ज्वलनशील होते हैं तत्व, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसलिए हम लोग सोडियम को क्या करते हैं दोस्तों, किरोसिन तेल में डुबो कर रखते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा अट्ठाईस नंबर प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि ऑक्सीजन परमाणु की बढ़ातम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए <clears throat> ऑक्सीजन का परमाणु संख्या सबसे पहले एटॉमिक नंबर कितना होता है दोस्तों, आठ होता है, ठीक है। और यहाँ पे प्रथम कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन बढ़ाया जाएगा ना दोस्तों कितना इलेक्ट्रॉन बढ़ाया जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन बढ़ाया जाएगा। और दूसरा कक्षा में यहाँ पे कितना बढ़ाया जाना चाहिए, छः बढ़ाया जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे टोटली आठ होता है, ठीक है। आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो बढ़ातम कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन बढ़ाया जाएगा दोस्तों, छः इलेक्ट्रॉन बढ़ाया जाएगा, यानी कि यहाँ पे <clears throat> बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है।
और दोस्तों ये जो इलेक्ट्रॉन भरा जाता है किसी भी कक्षा में ना कि, किसके फॉर्म में भरा जाता है, टू एन स्क्वायर के फॉर्म में भरा जाता है। और जहाँ पे एन क्या होगी दोस्तों, प्राकृतिक संख्या होगी, जैसे कि यहाँ पे एक हो गया, अगर यहाँ पे एन का मान एक लेते हैं तो यहाँ पे दो गुना एक का स्क्वायर एक होता है, बराबर यहाँ पे दो हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ पे जब एन का मान दो लेंगे तो यहाँ पे आपका दूसरा कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा उसको चेक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, दो को एन का स्क्वायर करेंगे, यानी कि दो को दो से गुना कर देंगे तो दूना चार हो जाएगा, चार दूना आठ, दूसरा कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा। इसी तरह यहाँ पे <clears throat> तीसरा कक्षा में कितना भरा जाएगा उसके लिए आप एन की जगह तीन रखिए और यहाँ पे इसको चेक कर सकते हैं टू एन स्क्वायर के रूप में। तो यहाँ पे दो को गुना कीजिए दोस्तों, तीन का इसको नाइन होता है और नौ दूना अठारह, यानी कि तीसरा कक्षा में अठारह इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा। तो यहाँ पे प्रथम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन भरा जाता है, दूसरा कक्षा में आठ <clears throat> या फिर उससे कम, उससे ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पे आपको पूरा कितना करना है दोस्तों, आठ करना है पूरा। तो पहले कक्षा में तो दो इलेक्ट्रॉन भरा ही गया, तो बाकी कितना इलेक्ट्रॉन भरा जाना चाहिए, छः भरा भरा जाना चाहिए। और यही आपका बाहरी कक्षा होता है जो कि ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि ब्यूटेनॉन एक कार्बनिक यौगिक है जिसका प्रकार्यात्मक समूह क्या होते हैं दोस्तों, वही आपको बताना है, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पे ब्यूटेनॉन एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक होते हैं जिसका प्रकार्यात्मक जो समूह होते हैं ना दोस्तों वो क्या होते हैं, <clears throat> कीटोन होते हैं। क्या होते हैं, कीटोन होते हैं। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपको बताना है कि पौधों में श्वसन किस भाग में होता है, ठीक है। पौधों में जो श्वसन होता है ना दोस्तों किस भाग में होता है आपको पता होना चाहिए। जड़ में होता है या फिर तना में होता है या फिर पत्तियों में होता है या फिर प्रत्येक भाग में होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड पौधों में जो श्वसन की जो क्रिया होती है ना किस भाग में होती है, पत्तियों में होती है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि डेंगू उत्पन्न करने वाला जो मच्छर होते हैं वो किस तरह के जल में रहता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। और दोस्तों ये डेंगू उत्पन्न करने वाला करने वाला मच्छर का नाम क्या होता है, मादा एनोफिलिज नाम होता है, ठीक है। और ये किस तरह के जल में रहता है तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ये जो होते हैं ना साफ जल में पनपता है डेंगू उत्पन्न करने वाला मच्छर, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और दोस्तों मलेरिया उत्पन्न करने वाला जो मच्छर होते हैं किस तरह के जल में रहता है, तो ये गंदा जल में रहता है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे बत्तीस नंबर प्रश्न क्या कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि प्रोटोजोआ अवशिष्ट पदार्थों का निष्कर्षण कैसे करता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फ्रेंड ये प्रोटोजोआ जो अवशिष्ट पदार्थों का जो निष्कासन करता है ना कैसे करता है, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों विस, विसरण द्वारा करता है। किसके द्वारा करता है, विसरण द्वारा। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि समूह में ऊपर से नीचे जाने पर परमाणु का आकार में क्या परिवर्तन होता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। जब भी कोई ग्रुप होता है उसमें हम लोग ऊपर से नीचे जाएंगे तो परमाणु का जो आकार होगा ना दोस्तों, जो एटॉमिक जो साइज होगा वो क्या होगा दोस्तों, बढ़ेगा, यानी कि परमाणु साइज बढ़ता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा एंजाइम इमलीकृत वसा का पाचन करता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो ट्रिप्सिन होते हैं ना, ये क्या करते हैं, इमलीकृत वसा का पाचन करते हैं, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा काफ़ी महत्वपूर्ण है, यहाँ पे आपको बताना है कि लाल रक्त कणिकाओं को लाल कौन बनाता है, यानी कि जो आर बी सी होते हैं, यानी कि जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं, इसको लाल कौन बनाता है वही आपको बताना है। तो लोहे की यौगिक इसको लाल बनाता है, ठीक है, इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसको इसका जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि इनमें कौन फल पकाने वाला <clears throat> फल पकाने के लिए प्रयुक्त होते हैं, ठीक है। ऐसे में तो पौधे में पांच प्रकार के हार्मोन पाए जाते हैं, जिनमें से जो इथिलीन होते हैं ना दोस्तों, इसका कार्य क्या होते हैं, फल पकाने के लिए सहायक होते हैं, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा अगला प्रश्न क्या कर रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि वह प्रक्रम जिसके द्वारा जीव अपने जैसे संतानों की उत्पत्ति करता है क्या कहलाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो वो प्रोसेस जिसके द्वारा जीव अपने ही जैसे संतानों की उत्पत्ति करता है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, जनन प्रजनन या फिर रिप्रोडक्शन कहेंगे। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि सामान्य प्रकुंचन रक्तदाब होता है, यानी कि सामान्य प्रकुंचन ब्लड प्रेशर कितना होता है आपको पता होना चाहिए दोस्तों, 120 mm होता है एच जी, 120 mm एच जी होता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको देख, यहाँ पर देखिएगा जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण के द्वारा बना भोजन पादप के अन्य भागों में किसके द्वारा भेजा जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। यानी कि यहाँ पे भोजन का जो परिवहन होता है ना दोस्तों किसके द्वारा होता है आपको पता होना चाहिए, फ्लोएम के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है, फ्लोएम के द्वारा होता है, ठीक है। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछा जाता है कि पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण के द्वारा जो जल होते हैं ना दोस्तों पादप के अन्य भागों में किसके द्वारा भेजा जाता है, तो जाइलम के द्वारा भेजा जाता है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि उस पौधों का नाम बताइए, उस पौधों का नाम बताइए जो कलम के मतलब कलम द्वारा कायिक प्रवर्धन को प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो फ्रेंड वो कौन सा पौधा होता है, गेहूं होता है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है। सॉरी यहाँ पे गेहूं नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पे उस पौधों का नाम बताइए जो कलम के द्वारा कायिक प्रवर्धन को प्रदर्शित करता है, तो गुलाब होता है। क्या होता है दोस्तों, गुलाब। यहाँ पे ए, यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि कालाजार बीमारी किस रोगजनक के कारण होता है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फ्रेंड ये कालाजार बीमारी जो होता है ना किस रोगजनक के कारण होता है, प्लाज्मोडियम के कारण या फिर लिस्मिनिया के कारण या फिर अमीबा अमीबा के कारण या फिर इनमें से कोई नहीं। बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ये लिस्मिनिया के कारण होता है कालाजार बीमारी।
यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से क्लास को लाइक करते हुए चलेगा। और यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब करते हुए चलिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना कि दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं, तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों सिनेप्स कहेंगे। क्या कहेंगे? सिनेप्स या फिर सिनेटिक दरार जिसको हम कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, इसको भी आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको बताना है कि पराग कोश में होते, पराग कोश में क्या होते हैं? परागकण होते। क्या होते हैं? परागकण होते हैं। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि जंतुओं में वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है, यानी कि जंतुओं में वृद्धि हार्मोन जो है ना दोस्तों किससे स्रावित होता है वो आपको बताना है। किसमें स्रावित होता है? तो पीयूष ग्रंथि में स्रावित होता है। और दोस्तों ये पीयूष ग्रंथि को हम लोग क्या कहते हैं? मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि अनुवांशिक मतलब अनुवांशिकता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों ये अनुवांशिकता का मतलब अनुवांशिकता का जो सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया था ना दोस्तों किसने किया था? मेंडल ने किया था। और दोस्तों मटर का पौधे का चयन भी किसने किया था? मेंडल जी ने ही किया था। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना कि स्त्रियों में लिंग गुणसूत्र होते हैं। तो फ्रेंड स्त्रियों में स्त्रियों में जो लिंग गुणसूत्र होते हैं ना दोस्तों क्या होते हैं? एक्स एक्स होते हैं। और दोस्तों पुरुषों में जो लिंग गुणसूत्र होते हैं क्या होते हैं? एक्स वाई होते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट नंबर प्रश्न को देख लेते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से कौन जैव निम्न करने कचरा है। ठीक है, जैव निम्न करने कचरा जो मिट्टी में अपघटित हो जाएगी, जैसे कि टिश्यू पेपर, ये मिट्टी में इजीली इसका अपघटन हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड यहाँ पे हम जो है ना फाइनली क्लास टेन के साइंस का प्रथम मॉडल पेपर में हम लोग जो है ना यहाँ पे 48 Objective क्वेश्चंस को यहाँ पे हम पढ़ा चुके हैं। ये जो 48 Objective Question है, है ना दोस्तों, ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम 2024 के बोर्ड एग्जाम में 100% देखने को मिलेगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन को आप जो है ना अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा, इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों वेबसाइट पर धमाकेदार टेस्ट चल रही है, इनके साथ साथ आपको बताना है कि इसका एच डब्ल्यू क्वेश्चन का आंसर क्या लगता है। ठीक है, कमेंट सेक्शन में इसका जवाब आपको इस वीडियो में बता देना है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों प्रश्न एक रहा है कि सूर्य से कौन से विटामिन मिलता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया है विटामिन ए या फिर विटामिन सी या फिर विटामिन डी या फिर विटामिन ए। तो इसका राइट आंसर आपको जो भी लगता है ना तो इसका जवाब आप हमें इसी वीडियो में कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड यहाँ पे क्लास को लाइक कर दीजिए और दोस्तों इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े तो हम आपको बताते हैं व्हाट्सएप नंबर। इससे पहले जिस भी विद्यार्थी को ऑनलाइन टेस्ट देना नहीं आता है तो ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं दोस्तों, हम आपको लाइव प्रूफ बताएंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट देने के लिए जो है ना आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर पे चले आना पड़ेगा या फिर डायरेक्टली गूगल पे भी आ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको सर्च इंजन में सर्च करना पड़ेगा मेजर टारगेट्स डॉट कॉम। तो जैसे ही यहाँ पे मेजर टारगेट्स डॉट कॉम लिखते हैं, टी के बाद एस लगा देना है। उसके बाद यहाँ पे मैट्रिक एग्जाम 2024 वाले बटन यानी कि इसमें इस वाले लिंक पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अब इसमें क्लिक कर देते हैं ना दोस्तों, नीचे स्क्रॉल डाउन करना, नीचे आना है। तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए चलिएगा तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे दिया जाता है। तो यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट के बटन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इस तरह का विज्ञापन आएगा तो इसको एक बार खोल लीजिएगा, ठीक है। खोलने के बाद यहाँ पे एक से दो सेकेंड यहाँ पे वेट करना है, तो फिर यहाँ पे बैक चले आना पड़ेगा, ठीक है। बैक जैसे आइएगा दोस्तों फिर यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट का बटन पे आपको दोबारा क्लिक करना होगा, इससे आपको एट का परेशानी नहीं होगा। तो यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट के बटन पे क्लिक कर देते हैं। तो फिर यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो डेली यहाँ पे सुबह आठ बजे ऑनलाइन टेस्ट शुरू होती है। सुबह आठ बजे से जो है ना दोस्तों <clears throat> रात भर चलती है यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट। कहा जाए तो यहाँ पे नौ बजे रात तक चलती है ऑनलाइन टेस्ट। तो यहाँ पे क्लास टेन का हिस्ट्री का ऑनलाइन टेस्ट चल रही है। <clears throat> तो हिस्ट्री का ऑनलाइन टेस्ट को दे दीजिएगा दोस्तों। कैसे देना है तो आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आना है, नीचे आना है। तो यहाँ पे एक टेस्ट का सेक्शन मिलेगा, ठीक है, जहाँ से आप जो है ना दोस्तों ऑनलाइन टेस्ट को दे सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्ट का बटन मिलेगा, तो यहाँ पे सिंपली आपको स्टार्ट कर देना है। और यहाँ पे जो है ना दोस्तों आपको अपना ही नाम फिलअप करना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फटाफट से यहाँ पे हम अपना नाम को फिलअप कर देते हैं, चैनल का नाम। तो यहाँ पे फिर यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरह का यहाँ पे आपका प्रश्न दिखेगा, इसका जो भी राइट आंसर लगता है ना तो सिंपली उसमें आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे इसका जो भी राइट आंसर लगता है उसका उसमें आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरह टोटली जो है ना दोस्तों बीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह आप ऑनलाइन टेस्ट को दे सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो भी विद्यार्थी व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहता है तो व्हाट्सएप नंबर को नोट कर लीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. इस नंबर को आपको सेव करना है और बोलना है कि सर व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना दोस्तों आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलती है यहाँ पे दोस्तों शाम सात बजे वाला क्लास में, जो कि काफ़ी मस्त क्लास होगी। तो दोस्तों थैंक यू।